Hi guys, how are you? Welcome back, welcome back, welcome back तो एक और छोटी सी वीडियो मैं अपने experience शेर करना चाहती हूँ जस बारे मैं अपने experience शेर करना चाहती हूँ वो कोई sponsor नहीं है क्योंकि जहां मैं रहती हूँ वहाँ पर कोई PR गोड और sponsorship मुझे नहीं मिली है अभी तक और पता नहीं जाद मिलती है या नहीं मिलती है पर मुझे लगा कि काफी सारे questions और DM आते हैं चाहे वो skins related हो चाहे किसी से भी related हो जो मैं दिखाती बिसिकली channel पे और अपने Instagram पे और अगर आप मुझे Instagram पे देख रहे हैं तो मुझे follow कर लीजे और अगर आप मुझे YouTube में देख रहे हैं तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब कर लीजे और लाइक और शेयर करना प्लीज मत भूलेगा तो basically guys अगर आप मेरे बाल देखें तो मेरे बालों को जो टेक्चर है वो यही है curly hair, out curl, inner curl, so मेरे इसी तरीकी के हैं बाल और मेरे को ज्यादा इसके साथ मुशक्कत ने करने पड़ती मतलब अड़े मुझे लगते हैं नीचे से अड़े हैं लेकिन मतलब मुझे कॉम की ज्यादा ज़रूत नहीं पड़ती है तो अगर आप curly hair girl है तो आपको पता होगा मेरे बालों के लिए मैं कुछ चीज आजकल यूज कर रही हूँ आपको पता है उसके अलावा भी और भी तरीके होते हैं बालों के लिए वो DIY मैंने नहीं बनाया वो दूसरी चीज है लेकिन जिसके बारे में मैं आप बताने चाहरी हूँ वो मुझे परसनल फेवरेट होग मतलब dryness, freeziness नहीं लगती है, soft लगते हैं, fragrance आती है, खुश्बू आती है और वैसे भी अगर आप अपने बालों पे पर्फियूम चेड़ा करे हो तो मत चेड़को, especially for the young girls, तो यह मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ जिसका मेरा sponsorship का कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ आपन काटमंडू में हैं, तो आप प्रिकाश को अगर आप काटमंडू में तो आप प्रिकाश स्टोर से ले सकते हैं, Instagram पे एफार्मेसी नेपाल करके online उनका है, आप उनसे जो है ममा आर्थ की प्रोटक्ट ले सकते हैं, मैं ममा आर्थ की काफी चीज़े यूस कर रही हूँ जो म रूटक अपने बालों को दोने से पहले शब्राइनका घीला अपलाई करना होता है जड़ों में बसिकली रूट तो मैं वैसे गीला करके इसको रूट्स पर अपलाई कर रही थी लेकिन कई बार आसा होता है कि मेरे पास टाइम नहीं होता तो मेरे को जल्दी जल्दी में लगाना पड़ता है तो मैं कभी-कभी ड्राइयर पर लगाती हूं बड़ी चिकनी, ज्यासी जी होती है मतलब थी स्रीग्स लगत है तो मेरे उसी तरहीन है कि ज्यां उसलिए को और यह पालाई करना है तो मुझे यह परस्नली बहुत पसंद हैल अगर आप ज़्याए तो आप अपने ली Yap खरीच सकते हैं अनियन मास्क अनियन हेर मास्क फ्रम ममा अर्थ आई थिंक यह सामने से ठीक नहीं दिख रहा हो या दिख रहा होगा I don't know मैं बैक करके भी एक पिच्चर डाल देती हूं और यह अगर आपको पसे तो आप ले सकते हैं आपको अच्छा लगेगा मुझे अच्छ बाल है फ्रिजी बाल है उनके लिए काफी अच्छा काम करेंगा सो या आज का मेरा यही था एड्वाइस थैंक यू सो मच दो नाट फरगेट दो नाट फरगेट तो फालो मी और सब्सक्राइब मी इंस्ट्राम वाले फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब वाले सब डोनों में ही मेरा इंस्ट्राम और यूट्यूब का लिंक है आप बैयो में जाके प्रोफाल में जाके चेक कर सकते हैं बाई so this is the mama art hair mask okay guys